अस्सलाम वालेकुम, hello everyone, welcome to my channel food and health. आज मैं आपसे एक स्ट्रीट फूड की रेसिपी शेयर करूंगी जो कि बहुत बहुत आसान रेसिपी है, लेकिन खाने में हंड्रेड परसेंट एकदम स्ट्रीट स्टाइल है। अच्छी बात यह है इस रेसिपी की कि बिल्कुल आपके जो होम बेस्ड इंग्रेडिएंट्स हैं आप उस पर बनाएंगे और बहुत जल्दी से बना लेंगे और अपने मेहमानों को कभी भी इम्प्रेस कर सकते हैं। तो चलिए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने ये मटरा लिया है, इसको ड्राई जो मटर आती है ओवरनाइट सोक करके इसको बहुत अच्छे से बॉईल कर लेना है, इतना कि एकदम से सॉफ्ट हो जाए। उसके बाद एक कढ़ाई या पैन लेंगे, उसमें वन टीस्पून हम डालेंगे ऑयल और वन टीस्पून ही इसमें डालेंगे बटर। इस तरह से थोड़ा सा जब ये दोनों चीज़ गर्म हो जाएंगी फिर हम इसमें हाफ़ टी स्पून ज़ीरा ऐड कर देंगे और जब ज़ीरा क्रैकल हो जाएगा फिर हम इसमें उबला हुआ मटरा ऐड कर देंगे। ऐसा करने से मटरे में बहुत अच्छा टेस्ट आता है और चाट खाने में बहुत टेस्टी लगती है। तो ये स्टेप नंबर वन है। इस तरह से हम इसमें उबला हुआ मटर डालेंगे और थोड़ा सा इसको पकाएंगे, इसकी मिक्सिंग करेंगे अच्छे से। और अगर आपको लगे कि बहुत ज़्यादा टाइट हो रहा है तो इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं। ये मैंने काफ़ी टाइम पहले उबाल के रख लिया था, ये इसलिए थोड़ा थिक हो रहा है। अगर ये एकदम फ्रेश उबला हुआ होता है तो इतना गाढ़ा नहीं होता है। तो इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके इसको थोड़ा हम पकाएंगे और जब ये थोड़ा सा गर्म हो जाएगा फिर इसमें हम एक ग्रीन चिल्ली को कट करके इस तरह से ऐड कर देंगे। ग्रीन चिल्ली अगर आप खाते हैं तो डाल लीजिए, स्किप करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन थोड़ी ग्रीन चिल्ली अच्छी लगती है। उसके बाद इसमें कुछ ड्राई मसाले हैं जो इस तरह से जाएंगे। सबसे पहले सौंफ पाउडर डाला है मैंने। उसके बाद हाफ़ टी स्पून सारे मसाले मैं डालूँगी। तो इसमें मैंने रेड चिल्ली डाल दिया है। उसके बाद मैंने इसमें धनिया पाउडर, भुना हुआ ज़ीरे का पाउडर, काला नमक, सफ़ेद नमक, दोनों ही नमक जाएंगे। और मटर को उबालने में भी हमने थोड़ा सा सॉल्ट डाला था, तो इसलिए बैलेंस करते हुए डालें। और हाफ़ टी स्पून ही इसमें ड्राई मैंगो पाउडर। और ये सारे मसाले डालने के बाद मैंने इसमें गरम मसाला भी ऐड किया है बाद में, तो ये सभी मसाले जाएंगे और थोड़ा धनिया पत्ता डाल करके इसको मिक्स करना है। तो इस चाट की जो स्पेशल चीज़ है वो यही है कि इसकी मिक्सिंग बहुत अच्छे से होनी चाहिए। इसको हम मिक्स करते रहेंगे और पकाते रहेंगे। जब इसका कलर थोड़ा डार्क हो जाएगा और मसाले अच्छे से इसमें एब्जॉर्ब हो जाएंगे तब आप इसमें इसको फिर गैस को ऑफ़ कर दें। ये मैंने गरम मसाला अब ऐड किया है और बस सारे वही मसाले इसमें ऐड किए हैं जो भी बताए हैं। उसके बाद इसको थोड़ा सा हम पकाने के बाद ठंडा करेंगे, फिर इसमें हम बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे। गैस ऑफ़ करने से पहले आप इमली के पल्प का पानी इस तरह से इसमें ऐड कर दें। पल्प को भिगो दिया था, फिर उसको छान के उसका पानी ऐड कर दिया है। दो मिनट पकाएंगे और उसके बाद गैस को ऑफ़ कर देंगे।
तो आप देख सकते हैं मटर पे बहुत अच्छा कलर आ गया है और ये अभी से बहुत टेम्पटिंग लग रही है। अब मैंने इसको एक दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर दिया है और थोड़ी देर पाँच मिनट मुश्किल से वेट किया है थोड़ा इसको ठंडा होने के लिए। इसका भी एक रीज़न है, थोड़ा ठंडा करके फिर हम इसमें चॉप्ड वेजिटेबल्स मिलाएंगे, जैसे कि अनियन है और टोमेटो है और हरा धनिया है। ये सब चीज़ें अगर हम गर्म में ऐड कर देते हैं तो ये बहुत सॉफ्ट हो जाती हैं और थोड़ा सा इनका क्रंच अच्छा लगता है। तो इसको थोड़ा ठंडा करने के बाद ही हम ऐड करेंगे। तो ये मैंने टमाटर और प्याज को चॉप करके पहले से रखा हुआ था, वो ऐड कर दिया है। हल्के हाथ से सब मिक्स कर देंगे, थोड़ा सा चाट मसाला भी ऐड कर देंगे ऊपर से। तो है ना कितनी आसान सी रेसिपी। बस देखिए हमारी चाट बिल्कुल तैयार है। आई होप आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी, तो इसे लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और चैनल अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे मोटिवेट करें। इसके बाद हम देखिए इसकी मिक्सिंग करके इसको साइड रख देंगे। उसके बाद हम इसके जो कुलचे होते हैं उसको वो हमें नॉर्मली रेडीमेड मिल जाते हैं मार्केट में आसानी से, उनको हम तैयार करेंगे। तो ये हल्का सा मैंने टोमेटो अनियन चॉप्ड ऊपर से और डाल दिया गार्निश में और ये एकदम रेडी है। आप चाहें तो थोड़ा सा लेमन भी स्क्वीज़ कर सकते हैं। अब बस तवे पे थोड़ा सा बटर डालेंगे, इसको मेल्ट करेंगे और जो कुलचे हमारे पास हैं उसको हम धनिया पत्ता डाल करके दोनों साइड से अच्छे से सेक लेंगे। तो ये एक बहुत ही आसान सी रेसिपी है, आप इसको ब्रेकफास्ट में बना सकते हैं और इसको लंच में भी बना सकते हैं और कहीं अगर आप ट्रैवलिंग में जा रहे हैं तब भी आप इसको कैरी कर सकते हैं। ये बहुत इजी है इसको बनाना भी और कैरी करना भी। कुलचों को दोनों साइड से दबाते हुए, बटर लगाते हुए अच्छे से आप प्रेस करते हुए सेक लें। बस इसी तरह से ये रेडी हो जाते हैं। यहाँ पे मैं आपको एक टिप दे दूँ, अगर आप ये वाला मटर वाली चाट नहीं बनाना चाहते हैं तो आप छोटे वाले जो वाइट छोले होते हैं उसको भी यूज़ कर सकते हैं। बिल्कुल इसी तरीके से वो भी बनेंगे और वो भी अच्छे लगते हैं, लेकिन ये वाले ज़्यादा अच्छे लगते हैं। आपको कौन से पसंद है आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा और इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना, ये बहुत टेस्टी लगती है। उसके बाद हम इसकी प्लेटिंग करेंगे, जिसमें हम अनियन के रिंग्स के साथ थोड़ा सा मिर्च का और आम का अचार डालेंगे। अगर आपको आम के अचार की रेसिपी चाहिए तो मेरे चैनल पे वो पड़ी हुई है, आप देख सकते हैं। और ये मैंने मिर्च का अचार भी होममेड है, इसको भी मैंने इसमें लगा दिया है। तो इसके साथ ये एकदम कंप्लीट हमारा प्लेटर हो गया है और ये बहुत टेस्टी है। तो इसको आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको बेहद पसंद आएगा। फिर मिलती हूँ आपसे ऐसी ही और इंटरेस्टिंग सी रेसिपी के साथ। Till then happy cooking, take care, अल्लाह हाफिज़।